Hi guys, welcome back to the channel. So आज अपन रिव्यू करने वाले हैं Mahindra Scorpio N का BASE Model. जब भी अपन बड़ी गाड़ियों के बारे में बात करते हैं आपको बहुत सारे पैसे देना पड़ता है, बट यहाँ पे वो केस नहीं है। This Z2 model is very affordable और यहाँ पे आपको क्या क्या फीचर्स मिलने वाले हैं आज अपन उसके बारे में बात करेंगे। सो, बड़ी गाड़ी है, प्राइस भी इसका बहुत अट्रैक्टिव है। बस आज अपन को ये देखना है कि यहाँ पे आपको क्या क्या चीज़ें मिलने वाली हैं और क्या आपको इस गाड़ी को लेना चाहिए कि नहीं। So before we start, special thanks to Star Automobiles for helping me out. अगर आपको महिंद्रा का कोई प्रोडक्ट देखना है, शोरूम की सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है, कॉल करिए, अपनी अपॉइंटमेंट बुक करिए, then go to your showroom and have a look. Let's start with the video. Start करते हैं वॉक अराउंड से। सबसे पहले मैं आपको Mahindra Scorpio N Z2 का प्राइस बता देता हूँ। सो ये स्टार्ट होती है from 13.05 lakh ex showroom and goes till 14.06 lakh ex showroom. यहाँ पे आपको पेट्रोल मिलेगा, डीजल मिलेगा। जो डीजल है वो लोअर स्टेट ऑफ ट्यून में है और सिर्फ आपको ये गाड़ी मैनुअल में मिलने वाली है, नो ऑटोमेटिक, और ये टू व्हील ड्राइव में ही मिलेगी, no four wheel drive. So that is about the configuration. अभी मैं आपको ज़्यादा अच्छे से बताता हूँ। बाकी यार प्राइस इस गाड़ी का काफ़ी अफोर्डेबल है, मतलब इतने प्राइस में यार आपको सोनेट मिलती है, ब्रेजा मिलती है, नेक्सॉन मिलती है, बट यहाँ पे आपको ये प्रॉपर BHAUKAAL वाली एसयूवी मिल रही है। सो वो एक बात है। अब यहाँ पे आपको क्या क्या फीचर्स मिल रहे हैं उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले अपन फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। So if you are going for this black colour, आपको ना यहाँ पे मतलब कोई <laughs> मतलब वो इंफीरियर वाली फीलिंग नहीं आएगी, because with this black colour यहाँ पे जो आपको ये क्लैडिंग वाले एलिमेंट्स मिल रहे हैं ना वो भी ब्लैक है, तो आपको ना एकदम ऐसा लगता है कि आपने वो माफिया एडिशन लिया है क्या। यहीं पे अगर मैं वाइट कलर आपको दिखाऊंगा ना, वाइट कलर उतना ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं दिखता है, बट ये वाला यार ब्लैक कलर तो बहुत अच्छा दिख रहा है। सेंटर में अपने पास ये महिंद्रा का न्यू वाला लोगो है। यहाँ पे आपको ये पियानो ब्लैक में ग्रिल मिल रही है, हैलोजन सेटअप है, यहाँ पे आपको पूरा हैलोजन सेटअप मिल रहा है। So for low beam and high beam यहाँ पे अपने पास टर्न सिग्नल है। यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं मिल रहा है। बाकी यहाँ पे आपको ये वेंट्स मिल जाते हैं। यहाँ पे अपने पास ये प्रॉपर क्लैडिंग है। और इस गाड़ी का साइज़ यार, साइज़ इतना तगड़ा है इस गाड़ी का। बाकी अब मैं आपको इस गाड़ी के इंजन के बारे में बताता हूँ। सो यहाँ पे आपको दो इंजन ऑप्शंस मिलते हैं। सबसे पहले the hood is so damn heavy man, इतना भारी हुड है। यहाँ पे सबसे पहले आपको मिलता है 2 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन जो कि प्रोड्यूस करता है 203 horse power and 370 Nm का torque, only available with manual. Then we have a 2.2 litre diesel engine जो कि आपको लोअर स्टेट ऑफ ट्यून में मिलता है। ये प्रोड्यूस करता है 132 हॉर्स पावर एंड 300 Nm का टॉर्क। सो ये दो इंजन हैं, दोनों आपको सिर्फ मैनुअल के साथ मिलने वाले हैं, नो ऑटोमेटिक, और सिर्फ आपको ये टू व्हील ड्राइव में मिलेगी गाड़ी। तो वो हो गई बात। बाकी ये है इस गाड़ी का इंजन में, यहाँ पे आपको इंसुलेशन मिल जाती है। The hood is very heavy man and that just tells about the build quality of this vehicle, because यहाँ पे आपको सेफ्टी के मामले में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। So that is very good. अब अपन आते हैं इस गाड़ी के साइड प्रोफाइल की तरफ।
सो साइड से यस आपको टॉप मॉडल वाला फील तो नहीं आने वाला बिकॉज ये सब चीज़ें हैं। चलते हैं अपन इसके व्हील्स की तरफ। तो यहाँ पे आपको स्टील व्हील्स मिलते हैं। The profile is 245 by 65 R seventeen. तो 17 इंचेस के आपको यहाँ पे ये अच्छे बड़े व्हील्स मिल रहे हैं। यहाँ पे अपने पास क्लैडिंग है, साइड स्टेप्स आपको नहीं मिलेंगे बट वो आप बाद में लगवा सकते हैं। यहाँ पे आपको ओ आर वी एम में टर्न सिग्नल मिलते हैं और ये एकदम बेसिक सा ओ आर वी एम है, इसमें कोई पेंट एंड नहीं है। सो वो एक बात है। बाकी यहाँ पे देखो ये सब आपको बेसिक मिल रहा है। ऊपर की तरफ आपको शार्क फिन एंटेना मिलता है। अब आते हैं इस गाड़ी के रियल लुक की तरफ। रियर से या scorpio N का आप कोई भी मॉडल देखें ना, आपको ज़्यादा डिफरेंसेस समझ में नहीं आते because the lights is like the light and this, ये सब ना काफ़ी सिमिलर दिखता है। बाकी यहाँ पे आपको ये बल्ब मिलते हैं, है ना, ये पूरा एलईडी नहीं है। तो यहाँ पे आपको बल्ब मिलने वाले हैं। यहाँ पे आपको scorpio N लिखा मिलता है, न्यू महिंद्रा का लोगो, रियर कैमरा नहीं है बट यहाँ पे आपको रियर पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं। नीचे अपने पास स्पेयर व्हील है, so that is good. So rear से तो मैं ये नहीं कहूँगा कि यहाँ पे आपको कोई इन्फीरियर फीलिंग आने वाली है। रियर से गाड़ी बहुत अच्छी दिख रही है, एकदम टॉप मॉडल वाला फील आ रहा है मेरे को यहाँ पे। So that is very good. बाकी अपन चलते हैं इस गाड़ी के बूट स्पेस की तरफ। सो देखो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं मिल रहा है, सिर्फ अपने पास हाई माउंट स्टॉप लैम्प है, no rear wiper, washer, defogger, nothing. अब यहाँ पे देखिए आपको ये गाड़ी सिर्फ 7 सीटर कॉन्फ़िगरेशन में मिलेगी। सो 7 सीट्स हैं। अब अगर आप सारी सीट को ऊपर रखते हैं तो यहाँ पे आपको उतना अच्छा स्पेस नहीं मिलता है, ठीक है, स्पेस इज डिसेंट। बाकी एक चीज़ यहाँ पे महिंद्रा ने कर दी है, ये देख रहे हैं, पहले ना ये नीचे होता था बट अब आपको ये एकदम फ्लैट मिलने वाला है। सो ये एकदम फ्लैट है और इसके नीचे आपको ये टूल किट मिल जाती है। सो ये एकदम फ्लैट कर दिया गया है, पहले नहीं था। सो अब आपको ये पूरा फ्लैट मिलने वाला है। बाकी ये सीट्स को अगर आप फोल्ड कर देते हैं फिर आपको बहुत अच्छी जगह मिलने वाली है। And if I talk about the third row, यहाँ पे आप बच्चों को एकदम आराम से बैठा पाएंगे। बाकी अडल्ट्स के लिए उतनी अच्छी जगह नहीं है, सो अडल्ट्स के लिए मैं नहीं कहूँगा, बाकी बच्चों के लिए वेरी गुड प्लेस। बाकी यहाँ पे आप देखिए the glass area is very good, proper handles हैं। और यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊँ तो आपको आर्मरेस्ट मिल रहा है, यहाँ पे भी आर्मरेस्ट है। So that all is good. बाकी अपन चलते हैं आगे की तरफ। सो स्टार्ट करते हैं इसके डोर्स से। सो यहाँ पे आपको नॉर्मल हैंडल्स मिल रहे हैं। इसके डोर्स में आपको सब कुछ हार्ड प्लास्टिक मिलने वाला है, ये एकदम सब कुछ बेसिक है। बाकी पावर विंडोज़ हैं, door pockets are good enough, fabric upholstery है, है ना, ये ब्लैक और ब्राउन कलर में, सो दैट लुक्स गुड। बाकी साइड पैसेंजर्स के लिए आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलता है, यहाँ से आप सीट फोल्ड करके थर्ड रो में भी जा सकते हैं। अब आगे वाली सीट मैंने अपने हाइट के हिसाब से एडजस्ट करी है, मेरी हाइट है 6 फीट।
स्पेस है इसके मामले में यार कोई भी दिक्कत नहीं है। Like if I want I can really recline the seat and have a very comfortable ride. So वो एक बात है। बाकी यहाँ पे आपको मैगजीन होल्डर्स मिलते हैं, यहाँ पे अपने पास एसी वेंट्स हैं, टाइप सी का चार्जिंग पॉइंट, सेंटर में एकदम हल्का सा हम्प है। So looking at the width of this vehicle, यहाँ पे आप तीन अडल्ट को एकदम आराम से बैठा लेंगे। So that is very good. बाकी सेंटर में आपको यहाँ पे आर्मरेस्ट भी मिल रहा है। सो ये आप देख रहे हैं। सो यहाँ पे अपने पास गया आर्मरेस्ट भी है विद ट्विन कप होल्डर्स, जो कि यार मेरे को बहुत अच्छी चीज़ लगी। मतलब मैं यहीं पे देखता हूँ मारुति की टॉप गाड़ियों में वहाँ पे भी आपको आर्मरेस्ट नहीं मिलता है, बलेनो में, फ्रॉन्क्स में, बट यहाँ पे आपको सेंटर में आर्मरेस्ट मिल रहा है with twin cup holder, so that is very good. बाकी यहाँ पे आपको ये लाइट्स मिल जाती हैं और वाइट लाइट है, सो ये भी एक बढ़िया बात है। And the glass area is very good. Headroom के मामले में कोई दिक्कत नहीं है। द सीट की cushioning, comfort, all that is good. Under thigh support भी बढ़िया है, ये सब देख लो। सो ये सब यार बढ़िया बातें हैं। और यहाँ पे बैठने में यार कोई दिक्कत नहीं है, वेरी कंफर्टेबल प्लेस। बाकी अब अपन चलते हैं आगे की तरफ। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे Z2 मॉडल की चाबी दिखा देता हूँ। सो चाबी आपको एकदम बेसिक मिलने वाली है। यहाँ पे अपने पास महिंद्रा का लोगो है, ये आपको फ्लिप फंक्शन मिलता है और यहाँ पे आपको कोई भी बटन नहीं मिलते हैं, सो नो बटन्स। सो वो एक बात है, बट ठीक है यार, मॉड्यूल सेम है, सो इसको पकड़ने का यार फील अच्छा है। बाकी यहाँ से स्टार्ट करते हैं। So no keyless, no request sensors, वो सब नहीं है। स्टार्ट करते हैं अपन इसके डोर से। सो यहाँ पे आपको चारों पावर विंडोज़ मिलती हैं, ये सब हार्ड प्लास्टिक है। मिरर्स को आपको पूरा मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा। सो ओपन करना है, बंद करना है, एडजस्ट करना है, सब कुछ आपको मैनुअली करना पड़ेगा। सो वो एक बात है। बाकी door pockets are good enough. यहाँ पे आपको auto start stop, this is for the headlight levelling. यहाँ पे आप चाबी लगा सकते हैं और चाबी के लिए आपको यहाँ पे इल्यूमिनेशन भी मिलने वाला है। सो नाइट टाइम में आपको होल ढूँढने में कोई दिक्कत नहीं होने वाली। बाकी यहाँ पे आपको हाइट एडजस्टमेंट देखने को नहीं मिलता है। बाकी अपन चलते हैं इस गाड़ी के इंटीरियर की तरफ। अब किसी भी चीज़ के बारे में बात करने से पहले इतनी बड़ी कार में आपको एक अच्छी फ्रेग्रेंस तो चाहिए। सो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ इन्वॉल्व जेल कैन का Botanical Garden, जैसा इसका नाम है। यहाँ पे आपको गार्डन से जुड़ी फ्रेग्रेंस, नेचर से जुड़ी फ्रेग्रेंस, एक नेचुरल फ्रेशनेस फील होने वाली है, जो कि बहुत बढ़िया बात है। The fragrance is very refreshing. It comes in this spill proof packaging, so spilling की कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से आप इसको रेगुलेट भी कर सकते हैं। एंड अगर मैं आपको इसको ओपन करके दिखाऊं, सो ये देखिए कैसे एकदम बढ़िया तरीके से ऐसे सील पैक आता है and you can open it like this. और यहाँ पे आप देखिए प्रॉपर जेल है। सो दिस इज यार very good and the fragrance is so damn good. So it's a highly recommended product from my side. This will easily last you 45 to 60 days, ठीक है। सो बढ़िया तरीके से, और ये आपको ड्राई फ्रेश टेक्नोलॉजी के साथ मिलता है। सो ये आपकी पूरी कार को कवर करने वाला है। सो एकदम लास्ट रो तक इसकी फ्रेग्रेंस आएगी और इसको आप ऐसे कप होल्डर में रख सकते हैं। सो अगर आप भी इस प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। Also there is a 10% discount coupon, so आप डिस्काउंट भी अवेल कर सकते हैं। And if you want some other fragrance at Involve you can find 75 plus fragrances. So बहुत सारे ऑप्शंस हैं, so do check the link.
सो इस कार के अंदर बैठते ही आप एकदम सरप्राइज होने वाले हैं, बिकॉज यहाँ पे आपको ये सब चीज़ें देखने को मिलती हैं जो कि अपन BASE Model में एक्सपेक्ट नहीं करते हैं, बट यहाँ पे आपको ये सब चीज़ें भी मिलने वाली है। सभी अपन उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले ये आपको डुअल कलर में डैशबोर्ड मिलता है, everything is hard plastic. Start करते हैं अपन इसके स्टेयरिंग से। सो यहाँ पे आपको नॉर्मल स्टेयरिंग मिलती है, बट इसको पकड़ने का फील अच्छा है बिकॉज इसमें आपको एक अच्छी विड्थ मिलती है। सो इसको पकड़ने में आपको अच्छा लगेगा। यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं मिल रहा है, बट यहाँ पे आपको मल्टीमीडिया कंट्रोल्स मिल रहे हैं, फ्लैट बॉटम है, न्यू महिंद्रा का लोगो है। यहाँ पे आपको headlight controls, wiper controls, steering में आपको टिल्ट एडजस्टमेंट देखने को मिलता है। टेलीस्कोपिक नहीं है, सिर्फ टिल्ट है, सो एक बात है, बट ठीक है यार, BASE Model है, इतना बनता है। एंड अब बात करते हैं इस गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में। सो यहाँ पे आपको साइड में एक टैकोमीटर, यहाँ पे स्पीड, सेंटर में आपको एक एमआईडी मिल जाती है जिसमें आपको क्लॉक, टेम्परेचर, ओडोमीटर और इसको आप यहाँ से कंट्रोल कर पाएंगे। So you can look at trip A, trip B, अपना एवरेज फ्यूल इकोनॉमी। सो ये आप यहाँ पे देख पाएंगे, D F level, distance to empty, then we have ये अपना kilometres per hour, and then we have the back settings, है ना, वार्निंग। और ट्रिप ए ट्रिप बी में अगर मैं आपको और दिखाऊं तो यहाँ पे आपको क्लॉक मिल जाती है, ट्रिप ए और ट्रिप बी। सो ठीक है, टॉप मॉडल जैसा ही दिख रहा है, टॉप मॉडल जैसा नहीं है, but it looks kind of similar, so that is very good. अब बात करते हैं इस गाड़ी के इंफोटेनमेंट सिस्टम के बारे में। सो यहाँ पे आपको एंड्रॉयड बेस्ड इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल रहा है। इसमें आपको एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले नहीं मिलेगा, बट इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है and it's a Android based system. So यहाँ पे आपको ये ऐप्स, ब्लूटूथ या अपना लिंकिंग के लिए इक्वलाइजर, रेडियो, है ना, <laughs> ये सब चीज़ें देखने को मिलती हैं। सो इसका touch response and all is kind of okay, the clarity and all is also okay. So ठीक है, BASE Model में यार आपको बाहर जाके ये सब चीज़ें नहीं लगवाना पड़ेगा, आपको कंपनी से ही मिल रहा है। So that is very good. बाकी यहाँ पे आपको साइड में क्विक एक्सेस बटन्स मिल जाती हैं। यहाँ पे अपने पास मैनुअल एसी कंट्रोल्स हैं। यहाँ पे आपको ऑक्स और यूएसबी चार्जिंग पॉइंट मिल जाता है। यहाँ पे अपने पास थोड़ा सा स्पेस है, सिर्फ मैनुअल में अवेलेबल है। सेंटर में आपको दो कप होल्डर्स मिलते हैं। यहाँ पे अपने पास हैंड ब्रेक है। सेंटर में आपको ये आर्मरेस्ट भी मिल रहा है with this hard finish. So ठीक है, आर्मरेस्ट तो मिल रहा है और इसके अंदर आपको अच्छा खासा एरिया मिलने वाला है। ये देखिए, सो अच्छा खासा एरिया यार, मतलब एरिया के मामले में कोई दिक्कत नहीं है। एंड यहाँ पे आपको ये नॉर्मल ग्लव बॉक्स मिल रहा है, इसके अंदर आपको डिसेंट स्पेस मिलता है। यहाँ पे अपने पास मैनुअली डिमिंग आईआरवीएम है, यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं मिल रहा है और यहाँ पे भी आपको कुछ नहीं मिल रहा है। अब बात करते हैं इस गाड़ी के सेफ्टी फीचर्स के बारे में। सो यहाँ पे आपको two airbags, ABS with EBD, ESP, hill start assist, hill descent control, ये सारी चीज़ें मिलने वाली हैं। तो सेफ्टी के मामले में यार वैसे भी Scorpio N के साथ कोई दिक्कत नहीं है। So safety is very good. और यहाँ पे भी आपको थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है, सो वो भी एक बढ़िया बात है। बाकी आप बात करते हैं कि आपको इस गाड़ी को लेना चाहिए कि नहीं। सो अगर आपको तेरह से पंद्रह लाख रुपए में एक प्रॉपर एसयूवी चाहिए, फिर आप Scorpio N का Z2 मॉडल ज़रूर ले सकते हैं, बिकॉज यहाँ पे आपको प्रॉपर एसयूवी वाला फील आने वाला है ऑफ रोडिंग में, कच्चे रास्तों में, और उसी के साथ साथ यहाँ पे आपको इतने अच्छे फीचर्स भी मिल रहे हैं। यहीं पे अगर मैं कंपटीशन के बारे में बात करूं या फिर अगर मैं इस प्राइस पॉइंट के बारे में बात करूं, यहाँ पे आपको नेक्सॉन मिलती है, ब्रेजा मिलती है, जो कि अच्छी गाड़ियां हैं। बट अगर आपको इतना बड़ा वाला फील चाहिए, मतलब बड़ी गाड़ी का फील चाहिए, एसयूवी का फील चाहिए, रियल एसयूवी का फील चाहिए, रेज्ड हैचबैक का फील नहीं, रियल एसयूवी का, फिर आप इस गाड़ी को कंसिडर करिए। और यहाँ पे यार आपको इतने अच्छे फीचर्स मिल रहे हैं, प्रॉपर चीज़ें मिल रही हैं और BHAUKAAL मिल रहा है ब्लैक कलर में, तो यार क्या दिख रही है। सो ये था Mahindra Scorpio N का BASE Model. आपको वीडियो कैसा लगा do tell me in the comments, और आपको ये गाड़ी कैसी लगी do tell me in the comments. Thanks for watching guys, hope you like this video. इसको लाइक कर देना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबा देना एंड कमेंट डाउन बिलो आपको वीडियो कैसा लगा। And see you next video, bye.